हेलो फ्रेंड्स, अस्सलाम वालेकुम। Welcome back to my channel Tammos kitchen. और आज मैं बनाऊंगी triple rice. Triple rice बनाने के लिए ली हूँ मैंने चावल और नूडल्स को थोड़ा बॉईल करके ली हूँ मैं। चावल जैसे हम बिरयानी के लिए बॉईल करते हैं वैसी तरीके से बॉईल की हूँ और थोड़ा नूडल्स डाली हूँ उसमें। जब हम बाहर के triple rice खाते हैं होटल की तो उसमें भी नूडल्स रहता है। और ये ली हूँ मैंने गाजर कटा हुआ ली हूँ, आधा गाजर ली हूँ, ग्रीन ऑनियन है, हरी प्याज का जो वाइट साइड है वो काटी हूँ, और यह है बीन्स, फ्रेंच बीन्स है। और ये चिकन बॉईल करके ली हूँ मैं, थोड़े छोटे पीस की हूँ हाथ से। और ये है शिमला मिर्च, कैप्सिकम, और ये हरी मिर्ची, ग्रीन चिली है, चॉप की हुई है ग्रीन चिली को। और ये है विनेगर, ये विनेगर है, मैं आपको क्वांटिटी बताऊंगी डालते समय। यह है soya sauce, dark soya sauce ली हूँ मैं। और ये ली हूँ मैं शेजवान चटनी। और ये अंडा है, एक अंडा चाहिए हमें, ऑमलेट बना के रखना होगा उस पर। और ये है ग्रीन ऑनियन, हरी प्याज है ये, इसी का वो वाइट वाला हिस्सा है। और ये है रेड चिली सॉस और एक ग्रीन चिली सॉस। इसमें मैं ग्रीन चिली और रेड चिली दोनों सॉस यूज़ कर रही हूँ। और ये है चॉप किया हुआ लहसुन और अदरक, जिंजर गार्लिक हमने चॉप करके लिया है। और ये अजीनोमोटो और नमक। हम कढ़ाई में तेल डालेंगे डेढ़ मग्गा, डेढ़ चम्मच जितना है, बड़ा चम्मच से एक ही चम्मच होगा। अब डालेंगे हम इसमें गार्लिक और जिंजर, अदरक लहसुन चॉप किया हुआ। चाइनीज़ में कुटा हुआ नहीं जाता है, चॉप करके ही डाला जाता है। अब डालूंगी मैं हरी मिर्च, ग्रीन चिली, गाजर और ये वाइट वाली प्याज और ये कैप्सिकम, शिमला मिर्च हम सब साथ में डाले हैं। और ये बीन्स, फ्रेंच बीन्स भी डाल रही हूँ। हमने वेजिटेबल सब साथ में ही डाले हैं। हमें इसे सिर्फ आधा मिनट ही कुक करना है, हमें कोई ज़्यादा कुक नहीं करना है, ओवर कुक नहीं करना है हमें इसे।
अब डालेंगे हम इसमें सॉसेज डालेंगे। चाइनीज़ रेसिपीज़ में वेजिटेबल्स कच्ची रहती है, उसे कुक नहीं करना है हमें ज़्यादा। अब हम इसमें डालेंगे विनेगर और सॉसेस। एक चम्मच डाली विनेगर और थोड़ा सा डाल देती हूँ। चम्मच में भर के नहीं आया था, इसलिए मैं और थोड़ा डाली हूँ। एक चम्मच जितना ही डाली हूँ विनेगर, ज़्यादा विनेगर नहीं यूज़ करना। और ग्रीन चिली सॉस डाली हूँ मैं एक चम्मच। रेड चिली सॉस डाल रही हूँ मैं दो चम्मच और थोड़ा सा डाल दूँगी। रेड चिली सॉस थोड़ा ज़्यादा यूज़ की हूँ मैं। अब इसमें डालेंगे हम शेजवान चटनी। मैं शेजवान चटनी भी बना के बताऊँगी आपको। एक चम्मच और थोड़ा डाली हूँ मैं शेजवान चटनी। हम जैसे ही चटनी सब पूरी डाल देंगे, सॉसेज डाल देंगे तो गैस को स्लो कर देंगे। हाई फ्लेम पे ज़्यादा कुक हो जाएगी हमारी सब्ज़ी। टमाटो केचप रह गया था, टमाटो केचप डालना मैं भूल गई थी। जगह नहीं है किचन पे रखने के लिए, नीचे रख दी थी तो छूट गया था मुझसे। अब डाल देती हूँ मैं टमाटो केचप, साथ में ही डालना है हमें। हम सब सॉस डालेंगे तभी टमाटो केचप भी डाल देंगे। एक चम्मच भर के डाली हूँ मैं टमाटो केचप। अब हम इसे भी मिला लेंगे। अब इसमें डालेंगे हम dark soya sauce. Soya sauce हमने दो और आधा चम्मच डाले हैं, टू एंड हाफ स्पून। अब डालूँगी मैं ब्लैक पेपर, पाव चम्मच डाल रही हूँ मैं ब्लैक पेपर। टेबल स्पून से डाली हूँ मैं। अब डालेंगे हम इसमें राइस बॉईल किया हुआ चावल और नूडल्स। नूडल्स भी ज़्यादा नहीं डाली हूँ मैं, थोड़ा सा ही नूडल्स ऐड करी हूँ मैं चावल में। चावल बॉईल करते समय मैं बताई नहीं आपको। ये अजीनोमोटो डाली हूँ मैं, पाव चम्मच से भी कम डालना है, ज़रा सा ये अजीनोमोटो यूज़ करना है। अब नमक ऐड करेंगे हम इसमें, पाव चम्मच से ज़रा सा ज़्यादा नमक डाली हूँ मैं इसमें, क्योंकि डार्क सोया सॉस में थोड़ा नमक ज़्यादा होता है और हमने चावल बॉईल करते समय भी उसमें नमक डाला था, इसलिए हमें अभी ज़्यादा नमक नहीं यूज़ करना है। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा नमक।
अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। मैं चावल आपको बॉईल करते समय नहीं दिखाई क्योंकि चावल ठंडा होना चाहिए। गरम चावल में हम triple rice बनाते हैं तो चावल टूट जाता है। चावल लंबा लंबा नहीं रहता है बड़ा बड़ा चावल नहीं दिखता है। इसलिए हमें triple rice बनाते समय चावल ठंडा ही लेना है। बॉईल करके रख दीजिए आप, ठंडे चावल होंगे तभी आप बनाइएगा triple rice. गरम चावल में मत बनाइएगा। अब इसमें डालेंगे हम चिकन के पीस जो हमने छोटे करके रखे थे। चावल साइड में हटा देंगे, बीच में थोड़ी जगह कर लेंगे और उसमें डालेंगे हम ये चिकन के पीस छोटे किए हुए और फिर उसे हम पूरे चावल से कवर कर देंगे और हिलाएंगे हम अब अच्छे से। इसे हम एक मिनट के लिए पकाएंगे। हाई फ्लेम पे कुक करेंगे, फ्राई करेंगे हम चावल को। हमारे चावल और नूडल्स एक जैसे ही दिख रहे हैं। चावल भी हमारे लंबे हैं और नूडल्स भी मैंने थोड़े छोटे ही किए हूँ, चावल के बराबर ही दिख रहे हैं। हम राइस को हिलाते रहेंगे। हमारी राइस अब कुक हो चुकी है। हमें हिलाते रहना होगा इसे। अगर हम चम्मच बंद कर देंगे तो नीचे चावल चिपक जाएगा। और ये निकाली हूँ मैं अब प्लेट में। हमारी राइस और नूडल्स मैंने मिला के बनाई हूँ। अब हम इसमें ऑमलेट फ्राई करेंगे। ऑमलेट को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है। triple rice में ऑमलेट भी रहता है। सिर्फ नमक डाल के हमें फेंटना है और फ्राई करना है। ज़्यादा तेल भी यूज़ नहीं करना है हमें ऑमलेट बनाते समय। आधा मग्गा जितना तेल डालूँगी मैं। हमें तेल ज़्यादा गर्म नहीं होने देना है ऑमलेट बनाने के लिए। हल्का सा तेल गर्म हो जाएगा तो हम उसमें अंडा डाल देंगे। हमने सिर्फ नमक डाला है अंडे में। हमारी triple rice वैसे ही लगती है जैसे हम स्ट्रीट फूड पे खाते हैं। चाइनीज़ ज़्यादा करके स्ट्रीट फूड पे ही मिलता है। और ये थोड़ा साइड में जहाँ तेल नहीं है वहाँ पे थोड़ा चिपका है, मैं निकाल के पलटा देती हूँ। और ये हो गया है हमारा ऑमलेट भी। थोड़ी स्प्रिंग ऑनियन डालती हूँ मैं, हरा प्याज। एक बार आप ट्राई करिएगा। ये triple rice चाइनीज़ डिश है ये। ये हमारा ऑमलेट और ये राइस। ये थोड़ी सी स्प्रिंग ऑनियन मैं ऊपर भी रखती हूँ ऑमलेट के।
अब हम बनाएंगे ग्रेवी। triple rice की ग्रेवी होती है, वही ग्रेवी बना रहे हैं हम। और मैंने डाली हूँ एक मग्गे से थोड़ा सा ज़्यादा तेल डाली हूँ, विनेगर, डार्क सोया सॉस, और शेजवान चटनी है, ये चिली सॉस है, रेड चिली और ग्रीन चिली सॉस, ये ब्लैक पेपर है, काली मिर्च कुटी हुई, और ये चिकन है बॉईल किया हुआ। ये सात से आठ पीस है चिकन बॉईल किया हुआ, नमक डाल के बॉईल की हूँ। और ये जिंजर गार्लिक चॉप किया हुआ, और ये वेजिटेबल्स है, और ये स्प्रिंग अनियन। हल्का सा तेल गरम हो गया है, हम डालेंगे अब अदरक लहसुन, जिंजर और गार्लिक। इसे हम थोड़ा हिला लेंगे, इसे हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है। अब डालेंगे कटी हुई हरी मिर्च डाली हूँ मैं, थोड़ी सी ज़्यादा डाली हूँ, थोड़ा स्पाइसी बना रही हूँ मैं। ग्रीन चिली डाली हूँ। अब डालूँगी मैं बीन्स, स्प्रिंग अनियन, वाइट कटा हुआ स्प्रिंग अनियन है, वो हरी प्याज का वाइट हिस्सा है। ये बीन्स डाल रही हूँ, गाजर और कैप्सिकम, शिमला मिर्च। अब इसे हम अच्छे से फ्राई करेंगे। हाई फ्लेम पे पकाना है हमें इसे भी, और कुक नहीं करना है सब्ज़ी को। अब इसमें डालेंगे हम सॉसेस। ये डाली मैं chilli sauce, red chilli sauce डाली हूँ, एक से डेढ़ चम्मच जितना है चिली सॉस, और एक चम्मच है green chilli sauce. Black pepper डालूंगी मैं पाव चम्मच। सोया सॉस डालेंगे हम दो चम्मच। अब डाल रही हूँ मैं शेजवान चटनी। शेजवान चटनी थोड़ी ज़्यादा यूज़ की है हमने, दो टेबल स्पून होगी शेजवान चटनी। देखिए कितनी कलरफुल दिख रही है हमारी ग्रेवी का जो मसाला बना रहे हैं हम। और थोड़ा सा डाल देती हूँ डार्क सोया सॉस से फ्लेवर अच्छा आता है। अब डालेंगे इसमें हम चिकन के पीस, सात से आठ पीस है चिकन के। सिर्फ नमक डाल के मैं पानी डाल के बॉईल किए हूँ। हमें इसमें कोई कलर यूज़ नहीं करना है। ये सोया सॉस, टमाटर केचप, इसी से हमारे इसमें कलर आ जाएगा। शेजवान चटनी में कलर होगा थोड़ा। ये डाली मैं अजीनोमोटो, एक चुटकी डालना है, ज़्यादा यूज़ नहीं करना है अजीनोमोटो को। विनेगर डाली मैं आधा चम्मच। और ये जो चिकन का स्टॉक था वही है, वही पानी यूज़ कर रही हूँ मैं।
अब इसमें नमक डालेंगे हम पाव चम्मच। आप अपने टेस्ट के हिसाब से डालिएगा नमक। ये कॉर्नफ्लावर ली हूँ मैं एक और आधा चम्मच, डेढ़ टेबल स्पून ली हूँ कॉर्नफ्लावर। ज़्यादा कॉर्नफ्लावर नहीं यूज़ करना है, हमारी ग्रेवी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। ये कॉर्नफ्लावर डाल रही हूँ मैं, इसे मक्के का आटा भी कहते हैं। थोड़ा थोड़ा करके ऐड करेंगे। अगर एक साथ हम कॉर्नफ्लावर डाल देंगे तो ग्रेवी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी, हमें देखना होगा। थोड़ा थोड़ा डाल के कॉर्नफ्लावर को थोड़ा थोड़ा डाल के देखेंगे हम ग्रेवी हमारी गाढ़ी हो रही है कि नहीं। अगर गाढ़ी हो जाएगी तो बंद कर देंगे, अगर थोड़ी लिक्विड रहेगी, पतली रहेगी तो हम थोड़ा और ऐड करेंगे। और थोड़ा सा ऐड की मैं, अब थोड़ी गाढ़ी दिखने लगी है हमारी ग्रेवी। और इसे हम थोड़ा सा पकाएंगे। थोड़ा पानी डाल देती हूँ मैं चम्मच में लेके, एक टेबलस्पून जितना डाली हूँ मैं पानी। ये हमारे triple rice की ग्रेवी, वही फ्लेवर आएगा इसमें आपको, जैसे हम बाहर से खाते हैं उसी तरीके से लगेगा ये हमारा triple rice और ग्रेवी। एक बार ट्राई करिएगा, आपने बाहर की triple rice खाई होगी उसी तरीके से फ्लेवर लगेगा मेरे triple rice का भी। और स्प्रिंग ऑनियन डाली हूँ मैं, थोड़ा हरी प्याज कटी हुई डाल रही हूँ और थोड़ी प्याज मैं बचा के रखी हूँ, स्प्रिंग ऑनियन गार्निशिंग के लिए रखी हूँ। ऊपर से डालेंगे तो दिखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी फ्लेवर अच्छा लगता है। ये निकाली मैं ग्रेवी बाउल में। आपको अगर मेरी रेसिपीज़ पसंद आती हो तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा मेरी रेसिपीज़ को, लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा और प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और ये स्प्रिंग अनियन डाली मैं, थोड़ा इसमें भी डाल रही हूँ और थोड़ा राइस में भी डाल रही हूँ। मैं और भी अच्छी अच्छी रेसिपीज़ आपके साथ शेयर करूँगी। ये हमारे triple rice की राइस है और ये ग्रेवी। अब हमें चाइनीज़ खाने के लिए बाहर जाने की ज़रूरत नहीं है, अब हम घर में बना लेंगे चाइनीज़ triple rice. और ये ग्रेवी देखिए, दिखने में भी वैसे ही लग रहा है जैसे हम बाहर से खाते हैं। Please support my channel. Thank you for watching.